हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से एक और अपडेट बताने के लिए हम आपके पास जुड़ चुके हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को देखिएगा, बहुत ही बम्पर वैकेंसी आ चुका है। चिकित्सा विभाग में 6409 पदों को बढ़ाने की स्वीकृति, यानी अब जो स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत, चिकित्सा विभाग के अंतर्गत टोटल 6409 पदों को बढ़ाने की स्वीकृति यहाँ पर मिल चुका है। साथ ही दोस्तों, हेडलाइनिंग अगर यहाँ पर आप लोग देखिएगा तो ये भी देख सकते हो, सबसे ज़्यादा पद नर्सिंग ऑफिसर के बढ़े हैं। अभी जो नर्सिंग ऑफिसर हैं इनके साथ ही और भी पदों के लिए वैकेंसी जो जारी किए गए हैं वो चीज़ देख लेते हैं। फिर डिटेल्स में देखेंगे कि कैसे अप्लाई करेंगे, कौन अप्लाई कर सकता है, क्या सिलेक्शन प्रोसेस है, पूरा डिटेल्स जानकारी हम आपको देंगे। दोस्तों एक नज़र यहाँ पर अगर आप लोग डालिएगा तो आपको ये पूरा कन्फर्म यहाँ से जानकारी यहाँ से मिल जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो नर्सिंग ऑफिसर के लिए अगर बात करिएगा तो छः हज़ार भर्ती होंगे, ठीक है, छः हज़ार सिर्फ नर्सिंग ऑफिसर के होंगे। अगर फार्मासिस्ट की बात करिएगा तो यहाँ पर अट्ठाईस सौ चौंतीस भर्ती होंगे। पहले दो हज़ार बीस था, अब अट्ठाईस सौ चौंतीस होगा। वहीं अगर लैब टेक्नीशियन की बात करेंगे तो दस सौ चवालीस पोस्ट पहले था, अब बारह सौ दो पोस्ट हो गया। वहीं अगर ANM की बात करिएगा तो ANM का ग्यारह सौ पचपन पहले था, अब यहाँ पर सत्ताईस सौ चौबीस पोस्ट होंगे भर्ती। यानी कि दोस्तों यहाँ पर चार प्रकार की नई वैकेंसी आपको देखने को मिल रहा है, जो कि बहुत बम्पर वैकेंसी इसे हम लोग बोल सकते हैं। बम्पर वैकेंसी इसलिए बोलेंगे क्योंकि इतनी बड़ी ANM की संख्या, लैब टेक्नीशियन की, फार्मासिस्ट की और नर्सिंग ऑफिसर की भर्ती आ रही है, तो इससे बढ़ के और क्या खुशी हो सकती है। तो दोस्तों इस वैकेंसी को और डिटेल्स में हम आप लोग को दिखा देते हैं। अगर आप लोग इस वैकेंसी को और डिटेल्स में अगर यहाँ से देखते हैं तो ये देख सकते हो, ये जो वैकेंसी है आपको जयपुर की तरफ से निकल करके आ रही है, राजस्थान स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जयपुर की तरफ से निकल करके आ रही है। दोस्तों आप बात करेंगे प्रदेश के बेरोजगार फार्मासिस्ट, नर्सिंग ऑफिसर, महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के लिए अच्छी खबर है। वित्त विभाग ने चिकित्सा विभाग में छः हज़ार चार सौ नौ पदों को बढ़ाने की स्वीकृति दे दी है। यानी कितना कितना पोस्ट आएगा वो सारा चीज़ आप तो देख ही लिए। अब हम आपको यहाँ पर पॉइंट वाली बात बताते हैं। ये जो वैकेंसी आपको दिसंबर के लास्ट तक में आने की चांसेज है, ऐसा नहीं कि आज स्वीकृति मिला कल आ जाएंगे, दिसंबर के लास्ट तक लग सकते हैं, ऐसा नहीं कि तुरंत आ जाएंगे, एक से डेढ़ महीना लगता है, क्योंकि जब यहाँ पर कैबिनेट की स्वीकृति मिल जाता है तो फिर उसे जा कर के जो यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग होता है वहाँ पर जाता है, फिर पूरा वैकेंसी का विज्ञापन बनता है, फिर विज्ञापन आती है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। कौन कौन अप्लाई करेंगे वो दिखा देते हैं। राजस्थान राज्य के जितने भी है, राजस्थान राज्य के जो भी कैंडिडेट हैं वो तो अप्लाई करेंगे, उसको किसी भी प्रकार की दिक्कतें नहीं होगा। अगर आप लोग दूसरे राज्य के हैं, अदर स्टेट के स्टूडेंट हैं, तो आप लोग क्या करेंगे, राजस्थान नर्सिंग काउंसिल में अपना रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र करा करके इस फॉर्म के लिए आप अप्लाई कर सकते हो। तो जिन कैंडिडेटों को दूसरे राज्य के हैं, अगर चाहते हो कि यहाँ पर जॉब करें तो बिल्कुल रूप से अपना रजिस्ट्रेशन ट्रांसफ़र करा करके अपना जॉब कर सकते हो बिल्कुल रूप से। साथ ही दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं कि इसकी सिलेक्शन प्रोस प्रोसेस, तो सिलेक्शन प्रोसेस लिखित एग्जाम लेकर के किया जाएगा, तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, लिखित एग्जाम होगा फिर आप लोग का सिलेक्शन प्रोसेस होगा। तो पूरे डिटेल्स जानकारी हम आपको लगभग दे चुके हैं। अब ये वैकेंसी दिसंबर के लास्ट तक में जैसे ही आती है तो हम आपको सबसे पहले अपडेट दे देंगे। तो दोस्तों खुश हो जाइए क्योंकि नर्स ग्रेड टू का भी यहाँ पर वैकेंसी है और जिसे नर्सिंग ऑफिसर भी बोलते हैं, यानी नर्सिंग ऑफिसर को हम लोग जीएनएम बोल सकते हैं या फिर बीएससी नर्सिंग बोल सकते हैं। यानी जीएनएम और बीएससी नर्सिंग वाले नर्सिंग ऑफिसर के पोस्ट पर जाएंगे। एएनएम वाले के लिए तो एएनएम चाहिए, लैब टेक्नीशियन के लिए तो डीएमएलटी या बीएमएलटी चाहिए, फार्मासिस्ट के लिए फार्मासिस्ट के जो कोर्स यहाँ पर कोर्स किए हैं वो चाहिए। तो बिल्कुल अब आप लोग खुश हो जाइए और नई जानकारी आपको हम देते रहेंगे। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लीजिए, जिससे कि कोई वैकेंसी आएगा तो सबसे पहले हम आपके पास अपडेट देते रहेंगे। दोस्तों आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए कमेंट करिएगा, आपके लिए चंदन भाई आपके पास सबसे पहले वीडियो अपडेट देते रहेंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.